हे दोस्तों welcome back to my channel garden and nature lover. में आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो आज हम आए हैं ढेर सारे पौधे खरीदने और पौधे का हेल्थ आप देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है सभी पौधे उठा के चल दे। बट क्या है, हमें कुछ सिलेक्टेड सिलेक्टेड पौधे चाहिए जो कि इस नर्सरी में सारे अवेलेबल है। हमें इंडोर प्लांट चाहिए मोस्टली यहाँ पे हिबिस्कस आप देख सकते हैं। ये सारे के सारे थाई वैरायटी है, बट इन्होंने अभी कटिंग कर दिया, कटिंग करके फिर से ग्रो कर रहे हैं। दूसरा यहाँ पे आप रोहियो देख सकते हैं, बहुत सारी प्लांट्स यहाँ पे आपको मिल जाएँगे, रोड साइड मिल जाएँगे, फ्रूट के प्लांट्स मिल जाएँगे। सो यहाँ पे बात करते हैं प्राइस की ना, बहुत ही चीप प्राइस में आपको लैंडस्केपिंग से रिलेटेड या अपने घर से पौधे चाहिए घर के लिए सॉरी, तो आप यहाँ से परचेस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं देसी वैरायटी है हिबिस्कस की, बहुत सारी देसी वैरायटी है। यहाँ पे ड्रेसिना है, यहाँ पे कुछ पिंक एग्लोनिमा है, देख सकते हैं यहाँ पे। ये पिंक एग्लोनिमा का प्राइस मुझे नहीं पता क्योंकि भैया यहाँ पे थे नहीं तो मैं पूछ नहीं पाई हूँ। मोस्टली आपके सभी पौधे सही रेट पे है, बीस पच्चीस, बीस पच्चीस, सत्रह पंद्रह ऐसे करके सारे सारे प्लांट है ना। जो बड़े बैग में है वो थोड़े से कॉस्टली है, वो भी ज़्यादा नहीं ना, मतलब तीन सौ चार सौ के पौधे आपको नहीं मिलेंगे यहाँ पे, ऐसा है। जैसे दूसरे नर्सरी में मिलती है ना वो नहीं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ड्रेसिना की वैरायटी है पच्चीस रुपये करके है, है ना। लास्ट टाइम मैं गवर्नमेंट नर्सरी के बनाई थी, वहाँ पे फोर्टी फाइव रुपीज़ करके मिलता है, बट यहाँ पे पच्चीस रुपये करके मिल रहा है। आप सिंगोनियम देख सकते हैं, ये भी आपको बीस रुपये करके मिल जाएंगे। ये देखिए सिंगोनियम की यहाँ पे ना बहुत सारी कलेक्शन है, आप देखिए यहाँ पे मिक्सअप है, आपको पर्टिकुलरली एक नहीं मिलेगा। देखिए येलो में वेरीगेटेड है, येलो एंड वाइट में है ना ये वाली वैरायटी, और ये यहाँ पे कुछ वेरीगेटेड है। बहुत सारी यहाँ पे सिंगोनियम की वैरायटी है जो कि सारे पच्चीस रुपये। देखिए ये थोड़ा सा अलग है, लीव्स अलग है, कलर अलग है। सिंगोनियम का अच्छा कलेक्शन है, अगर आप एक एक पौधा भी लेके आते हैं ना सब बहुत सारा पौधा बना सकते हैं। देखिए पीछे भी सिंगोनियम की है, प्लस यहाँ पे देखिए फिलोडेंड्रन की भी कुछ वैरायटी है। देखिए इसमें आप देख सकते हैं एक ही प्लांट में इसके रूट्स आ गए हैं ना, एक प्लांट है लेकिन पॉट में शायद कुछ नहीं था, वैसे ही अपने आप उसमें रूट पकड़ लिया है। देखिए पीला कलर का सिंगोनियम है। सो बात करते हैं यहाँ का जो नर्सरी है छेरी खेरी में है, इनकी दो नर्सरी है। हम आए हैं आज अपने साइट के लिए सभी प्लांट खरीदने के लिए। सिंगोनियम भी हम उठा ले रहे, कम से कम डेढ़ दो सौ पौधे हम उठा ले रहे सिंगोनियम, फिर भी कलेक्शन रहेगा, आप आके यहाँ से परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा कलेक्शन है। लास्ट वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी क्योंकि पहले भी इस नर्सरी के मैं एक वीडियो बनाई हूँ। आज हम क्या-क्या ले रहे हैं पौधे, बहुत सारे पौधे। देखिए गाड़ी सामने लगी है, ये ना लास्ट टाइम मैं वीडियो बनाई थी, मैंने सबको बोला था कि ये साठ से सत्तर रुपये करके ये क्रोटोन है, किसी ने ना बिलीव नहीं किया था। आप बिलीव मत करो, मैं हमेशा चीप प्राइस का ही वीडियो मैं आपको देती हूँ, नर्सरी का Location मैं आपको देती हूँ। आप बिलीव नहीं किए, बट मैं सारे पौधे खरीद के लेके जा रही हूँ। देखिए कितनी अच्छी कलेक्शन है यहाँ पे, एक जोरा का भी है और इसका कलर इतने बेहतरीन है, प्लस इसके लीव्स का साइज़ देख रहे हैं कितना सुंदर इसके लीव्स के साइज़ है, प्लस ये फिलोडेंड्रन के भी कितने अच्छे हैं ना। आप देखिए ये तीस रुपए करके है, ओनली फॉर तीस रुपये है और इतना बुशी है ना प्लांट, तीस रुपये में आपको कोई नर्सरी में नहीं मिलेगा, गवर्नमेंट नर्सरी में भी नहीं मिलेगा तीस रुपये में, वहाँ तो फोर्टी रुपीज़ करके आपको मिलेगा, तीस रुपये तो मिलेगा ही नहीं, दस रुपये का अंतर। इन लोग कटिंग करना चालू कर दिए है ना, अभी बरसात का मौसम है, इन लोग प्रोपोगेट कर रहे हैं ना प्लांट, क्योंकि देखिए मैंने अब तक वीडियो <laughs> बनाया, मैंने ख़रीद के ले भी गई हूँ, ठीक, लेकिन अभी जो प्लांट आपको मिलेंगे ना ऐसे कटिंग ही मिलेंगे, कुछ कुछ रहेंगे। देखिए यहाँ पे सभी ना अभी बरसात के टाइम मोस्टली नर्सरी वाले कटिंग करते हैं ना, तो उससे बेटर है पहले या ख़रीद लो। हमने तो बहुत सारा कलेक्शन उठा लिए। देखिए कितना बुशी और इसके लीव्स आप देख रहे हैं कितने शाइन कर रही है, इंडोर आउटडोर पूरा डार्क एरिया में ये पौधा सर्वाइवल करता है ना। हम पूरे मंत्रालय के अंदर जहाँ पे एसी फुल एसी चलती है, देखिए पौधे का आप हेल्थ देखिए कितना घना है, तीस रुपये में कितना बड़ा पौधा है। लास्ट टाइम जब मैं ये पौधा गवर्नमेंट नर्सरी से ख़रीदी थी मुझे फोर्टी फाइव रुपीज़ करके मिला था ना, ये देखिए फोर्टी फाइव रुपीज़ करके मिला था, लेकिन यहाँ पे तीस रुपये में मिल रहा है। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक अंजीर का पौधा है ना, ये देखिए कितना ज़्यादा अंजीर हुआ है। ये ना आपके ना बहुत जो हाई हाइब्रिड वैरायटी होती है ना उसकी स्पीसीज है, ये बहुत छोटे मेच्योर तक नहीं हुए हैं ना। मैं इसको तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ, देखती हूँ टूटता है कि नहीं, मतलब इसको प्रेस कर रही हूँ, ये टूट ही नहीं रहा, ठीक है, ये टूट नहीं रहा है, मतलब ये हाइब्रिड वैरायटी इतनी है, मतलब बहुत बड़ी होती है ना। ये देखिए इसको मैं पैर से तोड़ी हूँ और इसका अंदर पिंक कलर देखिए इतना बेहतरीन है ना। आपको इसके प्लांट्स मिल जाएंगे ना यहाँ पे, इसके प्लांट्स यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे ना आपको मतलब बाहर के भी प्लांट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, आपको जो भी फ्रूटिंग प्लांट चाहिए ना आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो हमारा पौधा अभी गाड़ी में लोड होना चालू हो गया है, सभी पौधा जल्दी जल्दी लोड करके हम पहुँचेंगे। एकदम गर्मी ज़्यादा इतनी है कि जिसकी कोई हद नहीं है। सारे के सारे पौधे आप देख सकते हैं। ये जितने भी आप एरेका पाम देख रहे हैं ना, एरेका पाम आपके कितने करके है, सौ रुपये ओनली, ठीक है। एरेका पाम सौ रुपये करके है, आपके ड्रेसिना पच्चीस रुपये करके है। मतलब इतने चीप प्राइस में आपको कहीं नहीं मिलेंगे। आप कोई भी नर्सरी में आप जाके एक बार देख सकते हैं, जितने भी एरेका पाम आप देखे हैं ना, सब के सब आपको दो सौ से ढाई सौ के अंदर ही मिलेंगे। ये इनकी दूसरी नर्सरी है, एक नर्सरी है igkv के साइड में, एक नर्सरी है छेरी खेरी में। तो क्या है, हम दोनों जगह से कलेक्शन लिए ना, दोनों जगह से पौधा लिए हैं। देखिए रबर प्लांट, सौ सौ रुपये के रबर प्लांट है। देखिए कितने सुंदर रबर प्लांट है। मैं रबर प्लांट भी बहुत सारे ली हूँ। सबसे ज़्यादा मैं ये क्रोटोन की ली हूँ पौधे, क्योंकि क्रोटोन के पौधे जो है ना, मुझे सत्तर रुपये करके, मुझे सत्तर क्या, अगर सौ रुपये में भी देते ना तो सौ रुपये में भी ये पौधा मैं फ़ायदे में ही रहती। लेकिन भैया इसको सत्तर रुपये में बेच रहे हैं, आप देख सकते हो कितने सारे मैंने पौधे लिए हैं। मैं बहुत टाइम ना ऐसा होता है ना दोस्तों कि मैं नर्सरी का Location मैं बाई रोड देती हूँ, लेकिन फिर भी लोग इतने गंदे तरीके से ना कमेंट्स करते रहते हैं, Location कहाँ है, Location कहाँ है। आप एक बार डिस्क्रिप्शन पे जाइए, बहुत सारे वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में नहीं देती हूँ, जो जो पास पास के हैं उसमें नहीं देती हूँ, जो नर्सरी एकदम अंदर अंदर की है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में बाकायदा दे देती हूँ। आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो को देखेंगे तो ही पता चलेगा कि मैं वीडियो में बोल क्या रही हूँ। लोग स्किप कर कर के देखते जाते हैं, प्राइस क्या है, इस प्राइस प्लांट का नाम पूछते हैं, प्राइस पूछते हैं, है ना। तो बेटर है कि आप एक बार पूरे वीडियो को देखिए तो ही आपको पता चलेगा कि प्राइस क्या है और इसका Location क्या है। ठीक है, मोस्टली लोगों का ये होता है प्राइस क्या है प्लांट का, Location क्या है। ठीक है, तो मैं प्राइस बता देती हूँ। रबर प्लांट के सौ रुपये है, फिलोडेंड्रन आपके तीस रुपये है, सिंगोनियम आपके पच्चीस रुपये से बीस रुपये है, सॉरी, क्रोटोन सत्तर रुपये के है, एरेका पाम आपके सौ रुपये करके है। और क्या क्या ली हूँ, सॉन्ग ऑफ इंडिया ली हूँ, अंदर चले गए हैं पौधे जिस वजह से दिख नहीं रहे। क्या है ना, हम दोनों नर्सरी से परचेस किए हैं ना, तो क्या है कुछ आगे हो गए पौधे, कुछ पीछे हो गया। तो देखिए इन लोग सजाते भी कितने बेहतरीन है ना कि इतने सारे पौधे, ठीक है, कोई यहाँ बोल पाएगा कि ये टोटल 500 पौधे जा रहे हैं यहाँ पे? कोई नहीं बोल पाएगा ना। तो देखिए ये हमारे सारे पौधे आ गए ना, ये देखिए सारे पौधे आ गए हैं और यहाँ अभी अनलोड करेंगे। शाम हो गई है, सभी का जाने का टाइम हो गया, छुट्टी का टाइम हो गया, लेकिन फिर भी मैं सबको रोक के रखी हूँ, प्लीज़ रोक जाओ, पौधे उतरने दो, फिर तुम लोग जाना। ये देखिए सिंगोनियम का हमने बहुत सारा लाया ना, बहुत सारी वैरायटी हम सिंगोनियम का लाए, क्योंकि सिंगोनियम ऐसा प्लांट है ना डार्क एरिया में अट्रैक्टिव करता है। ये देखिए सारे प्लांट उतर के हम अंदर लेके आ चुके हैं मंत्रालय का। मैं पूरी वीडियो नहीं दिखा सकती कैसे पास किए अंदर किए, आप देख सकते हैं। देखिए ये है सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये भी हमें जस्ट पच्चीस रुपये करके पड़ा ना, ये सॉन्ग ऑफ इंडिया हमें पच्चीस रुपये करके पड़ा। और यहाँ पे हमारे वर्टिकल का तैयारी चल रहा है, वर्टिकल का भी बहुत जल्दी मैं वीडियो बनाऊंगी। सो हे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहेगी। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।